हेलो Smart Saheli के प्रिय दर्शकों, मैं साक्षी और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कि कैसे आप मिनटों में डार्क अंडर आर्म से छुटकारा पा सकते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अपने Smart Saheli चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। dark underarms की वजह से हम स्लीवलेस टॉप पहनने से बहुत हिचकिचाते हैं। अगर आपको भी अपने dark underarms परेशान करते हैं और आप अपने पसंदीदा स्लीवलेस ड्रेस नहीं पहन पाती तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ हम नेचुरल इंग्रेडिएंट से तैयार किए गए चार डीआईवाई मास्क की जानकारी देने जा रहे हैं जो Underarms की डार्कनेस को कम करने में आपकी मदद कर सकते हैं, जिससे आपके अपने Underarms को बार-बार जैकेट में छुपाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आइए बिना वक्त गवाए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला मास्क है स्क्रब मास्क। इसे बनाने की विधि, एक बाउल लें, उसमें तीन से चार टेबलस्पून नारियल का तेल डाल लें। अब उसमें टूथपेस्ट और बेकिंग सोडा मिला लें। इसे अच्छे से मिलाएं जब तक ये अच्छे से मिक्स ना हो जाए। अब तैयार किए गए मास्क को Underarms एरिया पर लगाएं। लगभग दस से पंद्रह मिनट तक मास्क को लगा रहने दें। जब हल्का गीला रहे तो हल्के हाथों से स्क्रब करें और पानी से धो लें। अब इसे साफ तौलिए से पोंछ लें और पोंछने के बाद इसमें कोई भी मॉइस्चराइजर लगा लें। आप खुद ही देखेंगे कि आपका Underarms एरिया चमकने लगेगा, क्योंकि बेकिंग सोडा एक बेहतरीन एक्सफोलिएटर है जो पोर्स को खोलता है और Underarms के डार्कनेस को हल्का करने में मदद करता है। अब बात करते हैं दूसरे मास्क यानी टोनिंग मास्क के बारे में। सामग्री: एक चौथाई कप बेसन, एक टेबलस्पून चावल का आटा, एक टेबलस्पून हल्दी पाउडर, एक टेबलस्पून शहद, एक या दो टेबलस्पून दूध। बनाने की विधि, एक बाउल लें और उसमें सभी सामग्रियों को डालकर अच्छी तरह से फेंट कर पेस्ट बना लें। अब तैयार किए गए पेस्ट को अपने अंडर आर्म एरिया पर लगाएं। लगभग दस से पंद्रह मिनट तक सूखने दें। अब इसे गर्म पानी से धोकर साफ करें। धोने के बाद इसे तौलिया या कॉटन पैड की सहायता से अच्छे से पोंछ लें। पोंछने के बाद इसमें कोई भी क्रीम या मॉइस्चराइजर लगाएं। आप खुद ही देखेंगे कि आपका Underarms एरिया साफ हो जाएगा और ग्लो करने लगेगा, क्योंकि बेसन डेड सेल्स को साफ करने में मदद करता है और स्किन टोन को एक समान बनाता है। अब बात करते हैं तीसरे मास्क यानी लाइटनिंग मास्क के बारे में। सामग्री: मसूर दाल का पेस्ट, आधा टेबलस्पून नींबू का रस, आधा कप दूध। इसे बनाने की विधि, एक बाउल में दाल के पेस्ट को डाल लें। अब उसमें नींबू का रस मिलाएं और उसमें दूध मिलाएं। अब इस मास्क को अच्छे तरह से फेंट कर मिला लें। अब इस मास्क को Underarms एरिया पर लगाएं। लगभग दस से पंद्रह मिनट के लिए मास्क को लगा रहने दें। अब इसे ठंडे पानी या गर्म पानी की सहायता से धोकर इसे तौलिया या कॉटन पैड से साफ कर लें। साफ करने के बाद इसमें कोई भी मॉइस्चराइजर क्रीम लगा लें। आप खुद ही देखेंगे कि आपका अंडर आर्म एरिया दमकने लगेगा, क्योंकि मसूर दाल एक बेहतरीन ब्लीचिंग एजेंट है। अब बात करते हैं लास्ट मास्क यानी चौथे मास्क के बारे में। ये है स्मूथनिंग मास्क। इसे बनाने की सामग्री बहुत ही सरल है। इसके लिए आपको केवल एलोवेरा जेल या मॉइस्चराइजर चाहिए। इसे बनाने की विधि, अपने अंडर आर्म्स पर एलोवेरा जेल या मॉइस्चराइजर लगाएं। इसे 5 से 10 मिनट तक लगा रहने दें। जब ये सूख जाए तो इसे गीले कपड़े से पोंछकर साफ कर लें। आप खुद ही देखेंगे कि आपका अंडर आर्म एरिया साफ हो जाएगा। ऐसा एक हफ्ता करने से आपका अंडर आर्म्स एरिया ग्लो करने लगेगा। अगर वीडियो पसंद आए तो बिना देरी के लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें, क्योंकि पाना है परफेक्शन तो सब्सक्राइब करें Smart Saheli चैनल को।